Amroha में आज अगर बात करें तो मतदान हो रहा है और मेरे साथ बातचीत के लिए मौजूद है अमरोहा जनपद के धनौरा सीट से विधायक राजीव तरारा जी। इन्हें bjp ने फिर से उम्मीदवार बनाया है। राजीव जी, आप तमाम सारे मतदान स्थल पर जा रहे हैं, किस तरीके से आपको रिस्पॉन्स लग रहा है और क्या चुनौतियां हैं?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी की सरकार 2014 में बनी केंद्र में आदरणीय मोदी जी के नेतृत्व में, फिर 17 में हम प्रचंड बहुमत के साथ आए। 2019 में पुनः योगी जी ने जो यहाँ पर काम किए और मोदी जी के काम, उसके द्वारा महागठबंधन के बाद भी हम चौंसठ सीटें जीतने में सफल हुए और इस बार वही उससे भी बड़ी लहर पूरे धनौरा विधानसभा के अंदर देखने को मिल रही है, क्योंकि यहाँ पर सबका साथ, सबका विकास, सबके विश्वास को ध्यान में रखते हुए काम किया है। जैसा सपा सरकार में एक गुंडागर्दी का वातावरण था और भेदभाव के साथ कार्य किए जाते थे, अत्याचार होता था लोगों पर, तो इस सबसे निजात दिलाने के लिए उत्तर प्रदेश के आदरणीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने काम किया और इसका जमीनी स्तर पर संदेश है। विशेष रूप से महिलाओं का समर्थन हम लोगों को मिल रहा है, क्योंकि बच्चियां सुरक्षित हैं, विद्यालय जा रही हैं, महिलाएं सुरक्षित हैं। हमारे किसान भाइयों के पशु घर में से जबरदस्ती खोल करके काट दिए जाते थे तो और चोरी, डकैती, लूटपाट, हत्या ये आम बन गया था उत्तर प्रदेश में। यहाँ कानून का राज स्थापित हुआ है और आदरणीय योगी जी ने ऐसे गुंडे जो जितने भी अराजक तत्व थे उनको जेल भिजवाने का काम किया और पुलिस ने एनकाउंटर के द्वारा उनका इलाज करने का भी काम किया है। साथ में
जब आप प्रचार कर रहे थे तो कई जगह आपका विरोध भी हुआ, कई सारे गांव में आपका विरोध भी देखने को मिला, उसको क्या कहेंगे? क्या लगता था कि आपने काम नहीं किया इस वजह से आपका विरोध हुआ?
ऐसा ये विरोधी हर जगह पार्टी बंदी होती है, कहीं ना कहीं कोई ना कोई किसी ना किसी पार्टी का समर्थक होता है, तो वो बौखलाहट थी उन लोगों की, बौखलाहट। जो विरोधी हमारे सामने चुनाव लड़ रहे हैं वो बौखला रहे थे, तो इसलिए ये सब करा रहे थे। हम शांतिपूर्वक, हमारा लक्ष्य केवल चुनाव था और आज 14 फरवरी को जो मतदान हो रहा है इस पर हमारा लक्ष्य था, आंख पर हमारा निशाना था कि हमें अपने बिंदु को टारगेट करना है, तो हम इन चीज़ों पर ध्यान नहीं दे रहे थे और हम आगे बढ़ते चले जा रहे थे। हमने इस चुनाव के दौरान जो प्रत्याशी लड़ रहे हैं वो अपना दूसरे और तीसरे नंबर के लिए लड़ रहे हैं कि कौन दूसरे पर आए या तीसरे पर आए। बसपा पूरी तरह से खत्म हो गई है, जाटव वोट हमें इस बार बड़ी संख्या में मिल रहा है, जाट वोट हमें मिल रहा है, बाकी वोट हमारे साथ है ही। तो मुस्लिम कोई गठबंधन नहीं जी, हाँ कोई बट आप देखेंगे अभी 10 मार्च को रिजल्ट आ जाएंगे, तो हमें पहले एक लाख तीन हजार वोट मिले थे और हम इस बार एक लाख बीस हजार वोट लेने वाले हैं यहाँ से।
गठबंधन चुनौती नहीं है आपके लिए?
पहले उनतालीस हजार से जीते, इस बार पचास हजार से ज्यादा वोट से जीतने वाले हैं इस विधानसभा।
शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। bjp प्रत्याशी राजीव तरारा जो कि धनौरा विधानसभा क्षेत्र से bjp के प्रत्याशी बनाए गए हैं, इनका दावा है कि इस बार हम पचास हजार मतों से जीतेंगे। बहरहाल जब ये प्रचार कर रहे थे तो कई जगह इनके विरोध भी देखने को मिला था। इन्होंने कहा कि विपक्षियों की बौखलाहट है जो मेरा विरोध कर रहे थे। अब जब 10 मार्च को नतीजे आते हैं तो क्या जनता इनको एक बार फिर से चुनती है या नहीं, ये तो नतीजे ही बताएंगे। कैमरामैन कल्पेश सोलंकी के साथ अविनाश तिवारी, ABP Ganga, धनौरा।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।